उत्तर प्रदेश के Mainpuri में सड़क Petrol से भरी हुई दिखी, क्योंकि Petrol से भरा Tanker यहां पलट गया। इस हादसे के बाद सड़क पर चारों तरफ Petrol फैल गया। हादसे की खबर जब आसपास के ग्रामीणों को लगी तो Petrol लूटने की होड़ मच गई। पुलिस के सामने ग्रामीणों ने Tanker से तेल लूट लिया है। हाथों में बाल्टी लिए आप ये देखिए किस तरीके से लोग, और पुलिस उनको डांटते हुए, उनको मारते हुए, लाठी डंडे का खौफ दिखाते हुए, जिसे जैसे मौका लग रहा था क्योंकि वो वैसे ही तेल पर हाथ साफ करके निकल रहा था। माजरा ऐसा ही था कि हर शख्स सर से पांव तक Petrol से तरबतर था। इस दौरान पुलिस मूक दर्शक बनी रही। एक छोटी सी चिंगारी से एक बड़ा हादसा भी इससे हो सकता था, इतनी बड़ी लापरवाही हो सकती थी, लेकिन किसी ने वहां पर अपनी जिम्मेदारी नहीं दिखाई।
आधी रात में सड़क पर मचा ये बवाल देखिए। हाथ में बर्तन लिए कुछ लोग हैं, पुलिस है और पुलिस का डंडा है और पुलिस इनको खदेड़ती नजर आती है। कुछ डंडे के खौफ से भाग जाते हैं तो कुछ ऐसे भी हैं जो बेखौफ हैं। पहली नजर में ये मामला पानी की किल्लत का लगता है, लेकिन ऐसा है नहीं। U.P. के Mainpuri में पानी की किल्लत नहीं है, न ही ये आधे भीगे हुए लोग पानी के लिए संघर्ष कर रहे हैं, बल्कि यहाँ डीजल के लिए लूट मची है।
पलटा है आगरा की तरफ आएगा, कोई गाड़ी नहीं थी आगे पीछे।
अच्छा, फिर यहाँ से लोग भर के भी ले गए, ये बर्बाद हो रहा है, फैल रहा है, तो क्या
थोड़ा बहुत भर लिया होगा लोग, फैल रहा है, गड्ढे में भर गया इधर, कुछ लोग ले गए।
जी हाँ, ठीक सुना आपने। असल में हुआ यूं कि Mainpuri के दन्नाहार में सड़क पर डीजल से भरा Tanker पलट गया। जैसे ही गांव वालों को इसकी भनक लगी तो सड़क पर बिखरे डीजल को लूटने की होड़ मच गई। पुलिस के सामने ही ग्रामीणों ने Tanker से तेल लूट लिया और पुलिस तमाशबीन बनी रही। लोग बड़े बड़े बर्तनों में Petrol भर कर ले गए। जिसे जैसा मौका लगा उसने वैसे ही तेल पर हाथ साफ कर लिया। जैसे ही मीडिया के कैमरे में ये मंजर कैद होने लगा तो पुलिस हरकत में आई और लोगों को खदेड़ने लगी।
और ये अचानक मुड़ गया, मुड़ने के कारण पलट गया है और ये फर्रुखाबाद जा रहा था और इसका हॉल जो है इससे डीजल निकलने लगा। वो जो मट्टी में पड़ा था वो ले गए, बाकी हमने उनको सबको खदेड़ दिया है, ऐसा कुछ नहीं है।
जो फैल रहा था वो ले गए,
जो फैला था मट्टी के नीचे गड्ढों में आ गया था, उसको लिया है और किसी ने कुछ नहीं किया।
पुलिस के सामने डीजल की लूट तो हुई, लेकिन पुलिस की लापरवाही बड़े हादसे का सबब भी बन सकती थी। ये देखिए, ये लोग कैसे डीजल से सने हुए हैं। अगर इस दौरान कोई सनकी इस तेल को आग दिखा देता तो दर्जनों लोगों की जान पर आफत आ जाती। ऐसे में ये जरूरी है कि मूक दर्शक पुलिस वालों पर एक्शन हो ताकि किसी बड़े हादसे को रोका जा सके। Mainpuri से आशुतोष मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया 24/7।
कई सवाल हैं कि पुलिस ने लोगों को Tanker के पास जाने से रोका क्यों नहीं, Tanker के आसपास लोगों को पहुंचने से रोकने के लिए घेराबंदी क्यों नहीं की गई, सड़क पर हंगामा कर रहे लोगों को पुलिस ने क्यों नहीं रोका और क्या लोग जिम्मेदारी नहीं दिखा सकते थे, क्योंकि जरा सी चिंगारी से आग लग सकती थी। इस खबर पर जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता आशुतोष मिश्रा हमारे साथ जुड़ गए हैं। आशुतोष, स्थिति क्या है अभी वहां पर?
देखिए, Tanker को तो रात में क्रेन के द्वारा उठवा दिया गया था, वहां से हटा दिया गया था। लेकिन निहारिका, आपको एक चीज बता दूं कि बहुत बड़ी कल प्रशासन की लापरवाही रही। जिस तरीके से ये डीजल से भरा हुआ Tanker भीड़भाड़ वाले इलाके में पलट गया और उसके बाद जैसे ही ये खबर आसपास के ग्रामीणों में पहुंची तो लोग बड़े बड़े बर्तन लेके तेल को लूटने लगे और पुलिस वहां मूक दर्शक बनी रही। पुलिस के सामने Tanker को लोग लूट लूट के तेल ले जा रहे थे और जब एसओ दन्नाहार वहां पहुंचे, जो क्षेत्रीय थानाध्यक्ष है, मौके पर पहुंचे, उन्होंने जाते ही लोगों पर लाठी चार्ज कर दी। ये सबसे बड़ी लापरवाही निहारिका इसलिए थी क्योंकि लोग डीजल से भीगे हुए थे और उसके बाद लाठी चार्ज जब पुलिस कर रही थी तो लोग इधर उधर भाग रहे थे, गिर रहे थे। तो ऐसे में कोई चिंगारी अगर फूट जाती तो निश्चित रूप से एक बड़ा हादसा हो जाता, क्योंकि मौके पर कोई भी ऐसा संसाधन नहीं था जिससे आपको काबू में पाया जाता, क्योंकि डीजल जो Tanker में डीजल भरा हुआ था उसकी मात्रा 8000 लीटर बताई जा रही है। तो ऐसे में जो आसपास के ढाबे थे वहां भी आग पकड़ सकती थी और बहुत बड़ा हादसा होने से टल गया। निहारिका।
धन्यवाद जानकारी हमें देने के लिए। ये तस्वीरें अपने दर्शकों को हम यहाँ पर दिखा रहे हैं। ये आप तस्वीरें देखिए, आप समझ सकते हैं कि एक छोटा सा हादसा, एक चिंगारी वहां पर होती, एक बड़ा हादसा हो सकता था। पुलिस पकड़ पकड़ कर लोगों को वहां से हटा रही है और लोग, कुछ जिम्मेदारी लोगों की नहीं, लेकिन पुलिस ने पहले घेराबंदी क्यों नहीं की, पुलिस ने अपनी जवाब में क्यों काम देरी से यहाँ पर करा। Tanker पलट गया, हमारे संवाददाता भी बता रहे थे, उस समय भी पुलिस वहां पर नहीं थी, देरी से आई, लेकिन जब देखा कि लोग लूट टूट कर Petrol ले जा रहे हैं और स्थिति और तनावपूर्ण हो सकती है, बवाल हो सकता है, तो पुलिस ने बल प्रयोग करना सही समझा। पुलिस लाठी बांध रही है और Petrol तक में लोग भीग गए, इतना Petrol वहां पर था, लोग बर्तनों में भर भर कर ले गए। India 24/7 के इसलिए कई सवाल इस खबर से जुड़े, जो कि जागरूकता वाली भी बात है, एक अलर्ट कर देने वाली भी बात है कि आप देखिए लोगों के कपड़े भी किस तरीके से Petrol से सन गए, जरा सी चिंगारी भी वहां पर होती ना तो आप समझ सकते हैं एक बहुत बड़ा भीषण हादसा वहां हो सकता था।